हेलो एव्रिवन कैसे हैं आप सभी लोग मैं हूं विवेक फिंटेक्स प्रो जहां पर हम बात करते हैं अभी रिसेंटली हमारा बजेट 2022 इंट्रड्यूज हुआ और उसके अंदर फानेंस बिल 2021 के अंदर जी एस्टी में ITC से रिलेटेड काफी जादा चेंजिस हुए हैं अब जो है ITC इंपुट क्लेम करना और ज्यादा मुश्किल होने वाला है किस तरीके से प्रोविजन के अंदर चेंज आने वाले हैं और फानेंस बिल में क्या क्या प्रुपोज हुआ है ITC से रिलेटेड वो सारा आज हम कवर करने वाले हैं विदाट एनी फॉदर दू चलते सीधर स्क्रीन पेन स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को आज के इंपूट टेक्स क्रेडिट के डिसक्शन को स्टार्ट करने से पहले आपको एक कहानी बताता हूँ किस तरीके से जो ह हुआ सारे फ्रॉड जो और गोवर्मेंट को लगा कि भाई प्रोविजनल आई टीस है हम हंडेट परसंट नहीं दे सकते तो गोवर्मेंट ने बोला कि भाई 20% प्रोविजनल आई टीसी आपको मिलेगा उसके बाद आगे जाकर कि इस 20% की लिमिट को 10% किया गया फिर 5% कि गया और अभी रिसेंटली जैनुवरी 2022 से आप कोई भी आई टीसी प्रोविजनल बेसिस पर क्लेम नहीं कर सकते हैं प्रोविजनल आई टीसी जी से अब आज की डेट में कम्प्लीटली वाश आउट हो चुका है आप प्रोविजनल बेसिस पर कोई भी आई टीसी क्लेम नह सकती है और यह मैं कोई नई चीज नहीं बोल रहा हूं लास्ट इयर ही एक नोटिफिकेशन आयती जहां पर गुवर्मेंट ने बोलो था अगर फिफ्टी लैक से ज्यादा की आपकी जो है टेक्स लियाविल्टी बनती है तो आपको वन परसेंट जो है वो कैश में देना पड कि फ्यूचर में जो आपके पास इंपुट एविलेबल भी है उसको भी क्लेम करने में आपको दिक्कत आ सकती है और इसी तरफ गर्वर्मेंट ने कदम बढ़ा है चले चलते हैं सीधा डिसकस करते हैं कि क्या-क्या अप्रेट्स आएं क्या-क्या चेंजिस आएं सेक्शन न यहां पर सब्सेक्शन टू के अंदर क्लाउस बी एक एड़ हुआ और क्लाउस बी एक के अंदर क्या लिखा हुआ है ध्यान से पढ़िएगा आप इसको भूत ही ज़्यादा ध्यान से देटेल और बिचिकलिस के अंदर जो हमारा सब्सेक्शन टू वे इसके अंदर conditions कहने का मतलब सिंपल सी चीज नो नहीं यहां पर इस वाले provision में ज्यादा कोई बड़ी चीज नहीं डाली इन्होंने बोला section number 38 जाकर के पढ़ लो section 38 के अंदर section 38 भी update हुआ है और चो updated section आपको जो है वो पढ़ना है तो section number 38 जाकर के पढ़ लो उसके अंदर अगर restricted है तो भा 38 को जो नया section 38 है वो क्या बोलता है चलिए सीधा वहाँ पर चलते हैं नया section 38 पहले इस provision को एक बर समझ लेते हैं फिर और section 16 के changes को समझेंगे तो section number 38 पे आजाए section 38 को change करके नो नहीं इनका पूरा section ही change कर दिया communication of detail of inward supplies and input tax credit so पहले जो 2017 में जब GST आया था तो तब section 38 होदा हमारा GSTR 2 फाइल करने का जहां पर आपको accept करना है reject करना है बहुत सारी ऐसे सी बातल लिखी होती थी जो practically कभी GSTR 2 practical आया ही नहीं और वो कभी implement हो ही नहीं पाया तो इन्होंने क्या कि आप Locker provisions को चेंज कर दिया है जो practical होता है उसके according तो अब इन्होंने बोला communication of detail of inward supply and input tax credit और यहां पर GSTR 2 B की बाद जहो government कर रही है नौ इसके अंदर क्या लिखा हुआ है इसके इसको चेक करना है इसके अंदर अगर आप eligible है तब आप जो section 16 कुस वाले condition को satisfy कर पाएंगे क्या लिखा हुआ section 38 के अंदर यह बिलकुल नया section है ध्यान से पढ़िएगा the detail of outward supplies furnished by the register person under section 1 of section 37 section 37 होता है GSTR 1 outward supply को show करने के लिए section 37 का use किया जाता है and of other such supply as may be prescribed and an auto generated statement बता यह जी auto generated statement कुछ सुनी सुनी सी लग रही है आपको इसलिए मैं आपको कल budget वाली highlights में बता दिया था कि आप इन्होंना law को क्या किया law को practical basis पर जो है अब उसको change किया है यह जो practical काम होता ह उसके according of law को graft करना start किया और उसके अंदर कुछ चीज़े add-on भी की है तो auto generated statement और कुछ नहीं हमारी GSTR 2 भी जो है वो auto generated statement होती है उसकी बात यहाँ पे की जा रही है contain the detail of input tax credit shall be made available electronically to the recipient of such supplies in such form and manner within such time and subject to the conditions and restrictions as may be prescribed तो subsection 1 में बात की हुई है कि भाई outward supply जो है वो furnish कौन करेगा supply है और recipient के बास वो communicate होंगी GSTR 2 भी के अंदर ठीक है उसके बात subsection 2 जो है यह important है इसको ज़रा ध्यान से पढ़ेगा section 38 का subsection 2 the auto generated statement under subsection 1 cell consist of अब वो दो चीज़े consist करता है क्या क्या पहला है detail of inward supply in respect of which input tax credit may be available to the recipient अब यहाँ पर एक word use किया गया है में यहाँ पर shell क्यों नहीं use किया गया क्योंकि एक point है GSTR 2B में अगर आपका कोई ITC RI doesn't mean कि आप उसके लिए eligible हो eligibility की condition आपको section 16, section 17 और section 38 को पढ़ने के बाद में ही decide करना है कि क्या आप उसके लिए eligible हो या नहीं हो हो सकता है वो block credits हो section 17.5 में block हो या फिर आप business purpose के लिए उसका use नहीं करते हो so GSTR 2B में आने का मतलब ये नहीं होता कि वो आपके लिए eligible ITC होगा eligible ITC के लिए conditions ये हैं पहले तो वो 2B में आना चाहिए फिर जो log के provisions हमकी condition को satisfy होगा जब उसके बाद में आप जो है उसके लिए eligible हो तो इसलिए यहाँ पर word use किया हुआ हुआ है may लेकिन जो हमारा यहाँ पर clause number B है clause number B बहुत important है इसको तरह ध्यान से पढ़िएगा detail of supplies in respect of which such credit cannot be avail तो पहला पार्ट तो वो गया यह तो वो गया detail of supply जिसका आपको input tax credit avail आप कर सकते हैं दूसरा है जिसके respect में आप input tax credit avail नहीं कर सकते वैदर wholly और partly by the recipient on account of the detail of the said supply being furnished under subsection 1 of section number 37 आप यहाँ पर इनों पॉइंट्स दिया हैं कौन-कौन से पॉइंट्स है जब आप जो है eligible नहीं है आप जो है उसको नहीं क्लेम कर सकते हैं तो इन पॉइंट्स को आपको धियान से स call हो गए तो भई आपके भले 2A के अंदर वो आ रहा हो लेकिन आप जो है eligible नहीं है ITC को क्लेम करने के लिए मेरी 2A नहीं 2B है basically अब तो 2B हमारा आ चुका है तो इवन तो 2B में आपका ITC आ रहा है बट इवन फिर भी आप जो है अपनी 3B में उसको क्लेम नहीं कर पाएंग सो गौवर्मेंट प्रिस्क्राइब कर सकती है अब यह बहुत ही ज्यादा मतलब हाडशिप है टेक्सपेयर के उपर जो की मुठकर लगता है इन सारे प्रोविजन को मैंने ध्यान से अनलाइज किया मुझे काफी ज्यादा हाडशिप लगी इसके अदर गौवर्मेंट प्रिस्क्राइब नहीं है मतलब एक पार्टी से अगर आपने लिया है तो आपको मिल जाता है लेकिन यहाँ पर बोला है कि रिजिस्ट्रेशन विदिन सच पीरिड ऑफ टेकिंग रिजिस्ट्रेशन लेने के लेट सब्स गौवर्मेंट एक महिने तक आप जो है उसको क्ले कर पाएंगे तो एक बहुत टेड़ा मेडा सा यहाँ पर एक प्रूविजन एड किया गया है अभी कोई ऐसा प्रिस्क्राइब नहीं है यहाँ पर टाइम पीरिड बट किस तरीके से लॉमेकर से इसको यूज करेंगे गोवर्मेंट यूज करेंगी वो आगे देखने वाली की बात होगी दूसरा जो हमारे यहाँ पर आता है सब क्लॉस बायर रिजिस्टर पर्सन हूँ है डिफॉल्टे इन पेमेंट ऑफ टेक्स और सच पीरिड एज में बी प्रिस्क्राइब सिंपल सा पॉइंट है आरवन में आपने सैल्फ असेस्मेंट पर उसको क्लेम कर लिया कि आपके outdoor tax liability है लेकिन 3B में आपने उसको tax की payment नहीं किये है अभी तक तो उस case में अब यहाँ पर problem ही है कि आपकी बात नहीं हो रही बात हो रही आपके supplier की तो आपके supplier ने अगर अपनी GST R1 फाइल कर दी तो आपके 2B में या तो वह आ गया बत अगर आपके supplier ने GST की payment न मैंने यहां पर काम किया मैं आपको starting में बता दिया मतलब अगर उसने आरवन फाइल कर दिया आपके 2B में आगे तो क्या आप eligible हो section 16 के according eligible हो section 16 में एक नया प्रूविजन डाला कि भाई section 38 जाके पढ़ लो section 38 के अंदर जो है इनो नो डाल दिया कि such credit cannot be avail वो कब तक avail नहीं किया दा सकता जब तक जो है आपका supplier अपने 3B के अंदर tax की payment ना कर दे यानि खाली GSTR 1 आपको अपनी नहीं देखनी supplier की GSTR 1 भी and access the output tax paid by him during the said period third point में simple से नो ने एक चीज़ समझाने की कोशिश की है कि भाई आपके GSTR 1 में जो आपने outward tax liability दिखाई है वो आपकी जादा है as compared to GSTR 3B यानि 3B में आपने अपनी कम outward tax liability दिखाई है R1 में जादा दिखाई है R1 में आपने claim आपनी जो liability है वो एक लाग की शो किये कि एक लाग का tax हमको pay करना है 3B में आपने only 80,000 पे करना है तो भाई ये तो गलती से भी हो सकता है ये तो गलती से भी हो सकता है तो अब ये इतना rigid होकर के government ने हाँ पर लिग दिया कि भाई अ आपको बता रहा हो no government का क्या intention है government अभी देखना भी मैं बता हूँ आपको एक provision आएगा government उस तरफ बढ़ रही है कि जो input tax credit available है यानि जो 2B में भी आ रहा है उसका भी आप एक limited percentage ही ले पाऊगे पूरा का पूरा ITC आप वो भी claim नहीं कर पाऊगे बहुत जादा strict हो रखिय government ITC से related next point देखो by a registered person who during such period as may be prescribed a period prescribed किया government ने करेगी मतलब has availed input tax credit of an amount that exceed the credit that can be availed by him in accordance with clause A by such limit as may be prescribed अब इस फोर्थ पॉइंट का मतलब पता है क्या हुआ मैं आपको समझाता हूँ फोर्थ पॉइंट में क्या बोलना चाहरे है फोर्थ पॉइंट बहुत मतलब इतना typical जो practical तकर आप देखने जाओं कि पॉसीबल ही नहीं है वो चीज़ by a registered person यानि रिजिस्टर परसन आपके supplier ने during such period as may be prescribed has availed credit of input tax credit अब बात की जारी है आपके supplier की आपके supplier ने अपना input tax credit avail किया आपका supplier जब अपनी 3B फाइल करेगा उसके अंदर ITC जो उसने claim किया है of an amount that exceed the credit that can be avail by him accordance with clause A and clause A के according जो claim कर सकता था उससे ज्यादा का उसने claim किया यहाँ पर बात हमारी नहीं की जारी मैं simple सा example लेता हूं मैं recipient हूँ मैंने आपसे कोई service ली तो यहाँ पर जो fourth number है ना sub clause number four है यहाँ पर government बोलना चाहती है कि आप जो मेरे supplier हो आपने मुझको service दी तो मुझको य उसके बाद मुझे यह भी check करना है कि आपने 3B में जो input tax credit claim किया मैंने नहीं आपने supplier ने जो 3B के अंदर input tax credit claim किया है वो भाई इस number clause A से जादा नहीं होना चाहिए अब यह चीज मैं कैसे check कर सकते हूं मुझे समझ जारा क्या approvision डाला है किस तरीके से practical यह possible हो पाएगा यह तो बैठ कर के कुछ भी लिख दो कुछ practical expect सोचो ना मैं कैसे identify करूं कि मेरे supplier ने 3B मेरे से अपना input tax credit ही हाँ पर ढंक से reconcile होता नहीं है मैं अपने supplier का input tax credit कहां से check कर लूँँआ कि उसने access claim किया है नहीं claim किया भाई सो यह तो था हमारा sub clause number 4 जो ठीक है sub clause number 4 हो गया अब पढ़ो sub clause number 5 उससे भी ज्यादा rigid कर दिया ITC क्या बोलना चाहरे है sub clause number 5 में ध्यान से पढ़ो by any registered person यह आपके supplier who has defaulted in discharging his liability in accordance with the provision of subsection number 12 of section number 49 section 49 के सीच का उत्यों मैं थोड़ा sex bin कर देता हूं payment of tax जो होता है GST का आप कर करते हैं वो section 49 के according करते हैं इसके अंदर एक नया subsection डाला subsection number 12 subsection number 12 subject to such condition and restriction as may be prescribed यानी जो आपका supplier है supplier ने अपनी टेक्स की liability की payment करी है वो sub section number 12 of section 49 के according करी है या नहीं करी है अगर करिये तब ही आप eligible हो अगर नहीं करी तो आप eligible नहीं हो अब कोशन आता है यह वह sub section number 12 of section 49 ब section introduce किया section number 49 के अंदर section 49 subsection 12 restriction on usage of ITC वैसे नहीं चीज नहीं है नहीं चीज नहीं है लास्ट एक notification IT ध्यान करो जहां पर government ने बोला था अगर आपकी 50 lakh से जादा की turnover है तो आप only 99% तक use कर सकते हैं अपना ITC यानि जो eligible ITC है उसको भी पूरा use नहीं कर पाओगे उसका only 99% use कर प government में on the recommendation of the council subject to such condition and restriction specify such यहां से ध्यान से पढ़ना अब इसको maximum proportionate of output tax liability under this act and under the IGST दोनों की बात की जा रही है which may be discharged through the electronic credit ledger by a registered person और a class of registered person as may be prescribed यानि government आपको बताएगी कि अगर आपके 2B के अंदर 2B के अंदर मेरा hundred rupees का ITC है तो government यहां पर use कर सकती है सब section number 12 of section 49 का और बोलेगी कि आप only 80% ITC claim कर पाएंगे तो आपके पास भले ही 2B के अंदर कितना है hundred आप खाली use कर पाओगे 80 rupees यह right भी government यहां पर अपने law के अंदर डाल दिया है मैं आपको क्या बोला है government उसी तरफ भढ़ रही है पहले तो provisional खतम किया अब जो ITC है उसको भी रिस्टिक करेंगे उसी की तरफ government जो है वो जा रही है तो आपको समझ में आ गया होगा यहां पर अब यहां पर point number five मे है यह हम से बोल रहे है कि आपको अपने supplier का भी चीज देखनी है अब हम कैसे देखेंगे question यह कि practically कैसे apply करेगा एक recipient कि उसका जो supplier है उसने जो tax की payment की है वो कितना percent cash में करी है कितना percent उसने credit का use किया है और कहीं कि उस credit में कोई access credit तो उसने claim नहीं कर लिया कहीं उसने अपने ना fake ITC की उस chain को crop करने के लिए यहाँ पर यह वाले points इनो नहीं डाले है बट कहीं ना कहीं आप सोचो एक genuine person जो है genuine taxpayer है उसके लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है कि वह इंचीज को कहीं से भी check कर पाए कैसे check कर सकता हूं उसकी calculation में कैसे check कर सकता हूं इतना तो check कर कर सकता हूं उसने file किये नहीं किये चलो पहले दूसरे point में तो मैं clear कर सकता हूं कि मैं उसने r1 file करी अपनी 3b file करी नहीं करी मैं portal पर डाल करके देख लूँगा कि उसने अपनी 3b file की या नहीं कि बट 3b के अंदर उसने अपना जो ITC लिया कई वो ITC access ITC निया वो मैं कैसे check करूँगा r1 or 3b बिल्कुल same है नहीं कि वो मैं कैसे check करूँगा तो वो चीजे थोड़ी से practical possible नहीं और government का objective जी बी जो है यहां से आप समझ गए होंगे कि वो जो litigations होते हैं वहाँ पर in sections का use किया जाएगा जो series बनती है fake firms जो होती है उनको crop करने के लिए इसका use करने वा कर सकते हैं तो यह सारी restriction लगए और in restriction को जोड़ दिया इन्होंने कहां पर यह restriction सारी आपकी add कर दी इन्होंने section number 16 के इंदर जो हम discuss कर रहे थे clause number BA जो add किया है कि the detail of input tax credit in respect of the set supply communicated to service पसंदर section 39 has not been restricted और वो restrict नहीं है तो अगर वो restricted है तो आप section 16 के अंदर eligible नहीं है उस ITC को claim क करने के लिए और यह restriction मैंने आपको पढ़ाई काफी सारी यहां पर restriction उन्होंने add की हुई है ITC claim करना आज की date में is not a cup of tea मलब कैसे एक normal businessman के लिए GST बनाएंगे मुझे समझ नहीं आ रहा है यह इतनी technical चीज़ें के अंदर add कर दी जाती है तो कैसे उसको फिर एक और update है section 16 के अंदर एक पहली से update आई है थोड़ी अच्छी ख़वर है आपके लिए जो input tax credit claim करने के limit होती है तो पहले होती थी वो due date of furnishing of the return under section 39 of September month September month की 3B की जो due date होती थी वो आपकी last date होती थी ITC claim करने के लिए उसको change करके कर दिया गया 30th day of November यानि 30th November of following year तक जो आप अपना ITC claim कर सकते है अच्छा जाते जाते एक छोटा से disclaimer दे देता हूँ यह जो notification यह जो finance bill की updates हमने पढ़ी यह proposed है finance act के अंदर यह आएंगी तब finalize होंगी उसके बाद यह जो है first April's applicable नहीं होती है जितनी भी GST के updates होती हो उसको CBIC जे इस date से notify करती है तब से वो applicable होती है तो यह मैंने आपको explain कर दिया पूरा provision सारे provision section 38 भी explain कर दिया section 16 की updates भी explain की बट वो applicable effect में तभी आएंगी जब CBIC उनको notify करेगी इन चीज़ों का ध्या किये और government का क्या intention है provisional खतम करना और अब जो ITC है उसके उपर भी restriction लगाना section 49 के अंदर की amendment भी हमने cover की ओप सो आपको session पसंद आया होगा thank you so much for watching today's session have a great time हस्तर रिये मुस्कुनातर रिये बाइबाए ठीक्या